हेलो स्टूडेंट्स, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि सिर्फ इसी वीडियो में, सिर्फ एक वीडियो में आपका जो रस होता है, hasya Ras, Karun Ras, उसके बाद अलंकार जितने भी होते हैं, upma alankar, rupak alankar, उत्प्रेक्षा अलंकार और जो छंद होता है रोला और सोरठा, ये सब चीजें बताने वाला हूं। उसका उदाहरण और परिभाषा सब चीजें बताऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखना और बहुत ही कम समय में सब चीजें समाप्त हो जाएंगे। तो चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। और जितनी भी चीजें हैं ये सब आपके कक्षा 10 में जरूर से पूछी जाती है और 22 फरवरी को तो एकदम आने ही वाली है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए। देखो 100% पक्का है आना। तो चलो यहाँ से देखते हैं। सबसे पहले आता है hasya Ras. तो hasya Ras की देखो परिभाषा देखेंगे और ये मैं अपने लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखो hasya Ras है, क्योंकि परिभाषा वगैरह पूछा नहीं जाएगा कुछ भी, लेकिन ये पता रहेगा तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि परिभाषा और उदाहरण से ही रहते हैं। जैसे hasya Ras ki paribhasha होती है कि hasya Ras का अस्थायी भाव हास्य है। अब देखो उसके बाद किसी व्यक्ति के विकृत रूप, वेशभूषा, आकार आदि को देखकर, यहां पर आकार लिखे, अब आकार होगा, आकार आदि को देखकर हृदय में जो विनोद का भाव, विनोद मतलब खुशी, हृदय में जो खुशी का भाव उत्पन्न होता है वही हास्य कहलाता है। और यही हास्य, अब देखो हाथ हर जगह लिखा गया है, लेकिन ये क्या रहेगा, ऐसे कर लो, ये देखो हास्य रहता है, ठीक, ये इतना ध्यान रखना, इसको हास्य है। तो वही हास्य नामक अस्थाई भाव, वही हास्य नामक अस्थाई भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से पुष्ट होता है तब hasya Ras की निष्पत्ति होती है। तब क्या होता है, hasya Ras की निष्पत्ति होती है। फिर देखो इसके बाद इसका एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल है कि विंध्य के वासी उदासी तपोव्रतधारी महाबिनु नारी दुखारे गौतम तीय तरी तुलसी सो कथा सुनि भाई मुनिवृंद सुखारे, ठीक, भाई मुनिवृंद सुखारे। तो इस प्रकार से इसका उदाहरण है। तो इसमें क्या है, देखो hasya Ras का अगर मैं बताऊं तो यदि किसी को भी देखकर आपके मन में हास्य आए, मतलब हंसी का भाव उत्पन्न हो, किसी भी चीज को पढ़ने के बाद या फिर देखने के बाद या फिर सुनने के बाद, तो वहां पर hasya Ras होता है। सिंपल इतना जान लो। अब आता है इसके बाद Karun Ras. और देखो hasya Ras का स्थायी भाव क्या होता है, हास्य होता है। यह भी बताया गया क्योंकि काफी बार ये पेपर में पूछा जा चुका है कि hasya Ras का स्थायी भाव क्या होता है। फिर आता है Karun Ras. अब देखो Karun Ras क्या होता है, तो Karun Ras होता है कि Karun Ras का स्थायी भाव शोक है। पहले तो अस्थायी भाव जान लो। Karun Ras का स्थायी भाव क्या होता है, शोक होता है। और किसी को भी देखने के बाद हमारे मन में जो शोक का भाव उत्पन्न होता है, किसी को भी देखने के बाद हमारे मन में जो शोक का भाव उत्पन्न होता है वह Karun Ras होता है। अब देखो किसी को भी देखने के बाद अगर हमारे मन में कोई शोक का भाव, मतलब दुखी वाला भाव उत्पन्न होता है, तो वहां पर क्या होता है, करुण रस होता है। जैसे अब देखो जरूरी नहीं कि देखने के बाद ही हो, कोई चीज आप सुन लो मान लो, या फिर हो गया कोई चीज देख लो, कोई आपसे कोई चीजें बोल दे, आप कोई कार्य कर रहे हो उसको करने के बाद, तो इससे अगर मन में कोई भी भाव ऐसे उत्पन्न होता है तो वहां पर करुण रस होता है। अब देखते हैं इसका उदाहरण। तो देखो उदाहरण है कि यहां से देखो उदाहरण है, मणि खोए भुजंग सी जननी, फंसा पटक रही थी शीस, अंधा आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। तो ये इस तरीके से इसमें करुण का भाव जागृत है, मतलब करुण रस इसमें है। तो ये हो गया हमारा करुण रस। अब इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट अलंकार पर कि कौन कौन से अलंकार है जो बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये देखो अलंकार आ गए आपके सामने। ये जितने अलंकार हैं ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, पेपर में आते हैं। सबसे पहले अलंकार है upma alankar. Upma alankar ki paribhasha और उदाहरण हम देखते हैं। तो upma alankar की जो परिभाषा होगी वह होगी जहां किसी वस्तु या व्यक्ति की, जहां किसी वस्तु या व्यक्ति की किसी अन्य व्यक्ति या वस्तु के समान गुणधर्म के आधार पर तुलना की जाए या समानता बताई जाए, वहां upma alankar होता है। देखो उपमा नाम पढ़कर ही लग रहा है कि किसी चीज की उपमा की जाएगी, और परिभाषा में ही बताया गया है कि जहां किसी वस्तु या व्यक्ति की किसी अन्य व्यक्ति या वस्तु के समान गुणधर्म के आधार पर तुलना की जाए वहां पर upma alankar होता है। अब देखो कुछ उदाहरण है। अभी उदाहरण क्या है, जैसे राधा के चरण गुलाब के समान कोमल है। देखो इसमें तुलना की जा रही है कि जो राधा के जो चरण है वह गुलाब के समान कोमल है। तो चरण की जो तुलना की जा रही है वह गुलाब से की जा रही है कि गुलाब के समान कोमल है। तो इसमें हो जाएगा हमारा upma alankar. अब इसके बाद देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट है rupak alankar. अब rupak alankar क्या है, तो यहाँ पर देखते हैं rupak alankar ki paribhasha कि जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है, जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है वहां rupak alankar होता है। जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है वहां पर rupak alankar होता है। अब rupak alankar का देखो हम उदाहरण देख लेते हैं कि आखिर इसका उदाहरण क्या है। तो इसका उदाहरण है चरण कमल बंदौ है। काफी बार आपने यह उदाहरण देखा होगा और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। ये वाला जो उदाहरण है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखो चरण कमल बंदौ है राई, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम यहाँ पर लिख देते हैं। और जितने भी बता रहा हूं ना ये सभी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे रस हो, छंद हो, अलंकार हो, क्योंकि सब आता है पेपर में। फिर आता है देखो उत्प्रेक्षा अलंकार, तीसरा नंबर है हमारा अलंकार का उत्प्रेक्षा। और जितने बता रहा हूं सिर्फ इतने ही आते हैं, इससे ना कम आता है ना इससे ज्यादा आता है। अब उत्प्रेक्षा अलंकार क्या है, इसकी परिभाषा देखते हैं। इसकी परिभाषा है कि यहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए, जहां ये देखो जा रहेगा, जहां उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जहां पर उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहां पर क्या होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अब देखो जैसे एग्जाम्पल जानना जरूरी होता है हर चीजों का, चाहे जो चीज आप कर रहे हो उसका एग्जाम्पल जानना जरूरी होता है। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात। अब ये है उत्प्रेक्षा अलंकार और ये जो दिया गया है उदाहरण इसका, ये इसका उदाहरण काफी ज्यादा फेमस है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, इसलिए आप लोग ये तैयार कर लिया। तो देखो ये थे आपके तीनों अलंकार, तीन अलंकार भी आपके कंप्लीट हो गए, ठीक है, तीन अलंकार। अब आता है छंद, जो लास्ट का टॉपिक बचा है छंद, तो इसको भी हम देख लेते हैं कि कौन सा छंद है और वो कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये देखो ये है छंद, छंद में है रोला और सोरठा, यही दोनों पढ़ने हैं और ये हंड्रेड परसेंट पक्का आएगा ही, ये तो पता ही है आपको क्योंकि हर बार पेपर में आता है, इस बार भी आना तय है। तो देखते हैं यहाँ पर रोला। अब ये रोला क्या कहता है, जो रोला है तो रोला में है कि यह चार पंक्तियों वाला एक सममात्रिक छंद है। रोला क्या है, चार पंक्तियों वाला एक सममात्रिक छंद है। इसमें मतलब कि चार पंक्तियां होती हैं, जो रोला होता है उसमें चार पंक्तियां होती हैं। फिर लिखा गया कि इसमें आठ चरण होते हैं, चार पंक्तियां होती हैं और आठ चरण होते हैं। अभी मैं आपको बताता हूं। इसके प्रत्येक चरण में ग्यारह और तेरह के विराम, जिसे यति बोलते हैं, यति का चिन्ह होता है, से चौबीस मात्राएं होती हैं। अब देखो इसका उदाहरण मैं आपको बता देता हूं। इसका जो उदाहरण है, उदाहरण है जीती जाती हुई जिन्होंने भारतबाजी, जीती जाती हुई जिन्होंने भारतबाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी। ठीक, तो अब यहाँ पर हम देखते हैं जैसे दिया गया जीती जाती हुई जिन्होंने भारतबाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी, ठहर सके जिनके आगे जंगी न जहाजी, है ये वही प्रसिद्ध छत्रपति भूप शिवाजी। तो ये पूरा का पूरा चार लाइन का है जिसमें टोटल आठ चरण दिए गए हैं। ठीक है, तो ये इस प्रकार से रहता है। ये हो गया उदाहरण रोला का। और इसके बाद आता है सोरठा। रोला आपने पढ़ लिया, सोरठा भी पढ़ लो। और हाँ देखो आपके पास टाइम अब बहुत कम बचा हुआ है, मतलब एकदम से कम टाइम है। और इन कम टाइम में अगर चाहते हो कि कुछ चीज आपके पास ऐसा रहे जिनको पढ़कर आप काफी अच्छे नंबर ला सको, ये 2024 बोर्ड एग्जाम वालों के लिए मैं बता रहा हूँ, तो आप लोगों के लिए जो कोर्स की लिंक है, ठीक है, जो कोर्स की जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है और कमेंट बॉक्स में भी है। यहाँ से पढ़कर जितनी चीजें पढ़ाई गई हैं सिर्फ उतना ही पढ़कर आप 90 या फिर 90 प्लस आप ला सकते हो, सिर्फ उतनी चीजों को पढ़कर। तो उसको भी जल्दी से परचेज कर लेना क्योंकि उसको पूरा कंप्लीट करने में आपको एक दिन से ज्यादा का समय नहीं लगेगा। तो यहाँ से डायरेक्टली आप देख सकते हो। अब आते हैं आप अपने सोरठा पर। देखो सोरठा की परिभाषा सबसे पहले देखेंगे कि सोरठा की परिभाषा कैसे होती है।
सोरठा अर्ध सममात्रिक छंद है। सोरठा क्या है? एक अर्ध सममात्रिक छंद है। इसमें चार चरण होते हैं, सोरठा में चार चरण होते हैं। इसके प्रथम एवं तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं तथा द्वितीय एवं चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। कहा गया है कि सोरठा एक अर्धसममात्रिक छंद है और इसके इसमें कितने चरण होते हैं? इसमें चार चरण होते हैं और इसके प्रथम मतलब पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। पहले और तीसरे चरण के अंत में गुरु या फिर लघु आते हैं और कहीं कहीं तुक भी लगते हैं और ये दोहे का उल्टा होता है। देखो अगर आपको दोहा की परिभाषा पता है, दोहा की परिभाषा क्या होती है कि पहले एवं तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे एवं चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह, लेकिन सोरठा में जस्ट उल्टा होता है। इसके प्रथम और तृतीय चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं और द्वितीय एवं चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। अब देखो इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। जैसा इसका एग्जाम्पल क्या उदाहरण है कि सुन केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपट बिसे करुणा एन चितई जानकी लखन तन। ये जो है यह इसका उदाहरण सोरठा का, ठीक। तो ये वाला देख लो, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट उदाहरण है। और देखो जब आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा तो ऐसे कोई सा भी उदाहरण दे देगा, उसमें दे देगा ऑप्शन कि ये क्या कौन सा छंद है। जैसे ए दे दिया रोला, बी वाला ऑप्शन दे दिया कि वह सोरठा, और सी ऑप्शन दे दिया कि यह है चौपाई, और डी ऑप्शन दे दिया कि यह क्या है कुंडलियां, ठीक है, यह है कुंडली। तो बताना है कि यह क्या रहेगा। तो इसमें जैसे ये है सोरठा, तो ऐसे सोरठा पे ओ एम आर पे ऐसे टिक लगा दोगे, इस तरीके से पूछा जाएगा। तो देखो दोस्तों इस वीडियो में क्या किया मैंने, आपको हर चीजें बता दी। अगर आपको फिर भी कहीं भी कुछ भी डाउट है तो आप मुझे डायरेक्टली Instagram पर पूछ सकते हो। ये रहे Instagram की आईडी Piyush Maurya एक हजार एक। और हाँ, टेंथ की तैयारी कर रहे हो तो Mobile Par School चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस पे पूरे आपके वायरल पेपर और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी चीजें हर चीजें मैं पढ़ा रहा हूँ ऑलरेडी, तो इसको देखते रहना। वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना।